Hello friends, welcome back to our channel. आज आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो और वो है प्लाजो के डिज़ाइन के लिए। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, सिंपल सोबर, आप ज़रूर ट्राई करें इसको। इसमें ऊपर जो है हम Pintucks बनाएंगे और नीचे इसमें डिज़ाइन डालेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले Pintucks डालेंगे तो उनके लिए मार्किंग कर लेते हैं। नीचे से आपको वन एंड हाफ इंच पर मार्किंग कर लेनी है सबसे पहले। इसके बाद आपको वन वन इंच के गैप पर मार्क करना है। देखिए 2.5 पर यहाँ, फिर 3.5 पर, फिर 4.5 पर और ये 5.5 पर। एक एक इंच के गैप में हमने ये निशान लगा लिए हैं। सेम यही मार्किंग आपको इस तरफ भी कर लेनी है। वन एंड हाफ, वन, वन, वन और 1 इंच। बिल्कुल सेम यहाँ पर भी कर लेनी है, वन एंड हाफ और उसके बाद बिल्कुल पहले की तरह ही। अब इन सभी को हमें ज्वाइन कर लेना है, सीधी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब इनमें से आपको एक लाइन को उठाना है और इसके ऊपर से आपको स्टिच करना है। सभी Pintucks को हमें ऐसे ही स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ से हमें लगभग 2 पॉइंट्स का मार्जिन रखते हुए यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से स्ट्रेट रखना है इसको। अब जो दूसरे वाला है उसको भी सेम वे में देखिए इसको ऐसे ओपन कर लेते हैं, इसको उठाएंगे। जितने सीधे आप लाइन निशान लगाओगे, लाइन बनाओगे, उतनी ही अच्छी आपकी Pintucks बनेंगी। ये डिज़ाइन हम प्लाजो के लिए बना रहे हैं वैसे, लेकिन आप इसको चाहे तो अपने स्लीव्स पर भी ट्राई कर सकते हो। प्लाजो और स्लीव्स दोनों में ही कॉम्बिनेशन फिर अच्छा लगेगा। अगर आप किसी सिंपल सूट पर ट्राई कर रहे हो तो ये और भी बेटर लगेगा। देखिए ये दो Pintucks हमने बना ली हैं। अब जो बाकी की 3 Pintucks हैं उनको भी सेम इसी वे में हमें बनाना होगा, वही 2 पॉइंट्स का गैप छोड़ते हुए बिल्कुल सीधा, और बाद में इनको आपको प्रेस लगाकर अच्छे से सेट कर लेना होगा। और फ्रेंड्स एक बार तो मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर और भी बेहतरीन वीडियोस हैं स्लीव डिज़ाइन के लिए, मोहरी डिज़ाइन के लिए, सलवार मोहरी के लिए, प्लाजो के लिए। इसके साथ ही सभी तरह के प्लाजो के tutorial, suit cutting, salwar cutting, सभी टाइप की सलवार, मतलब बहुत सारा कंटेंट है। सभी ट्यूटोरियल आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और ना मिले तो हमें कमेंट कर सकते हो। तो इसलिए रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और देखिए ये यहाँ पर हमने सभी Pintucks को बना लिया है। अब इनको ओपन करेंगे और अच्छे से इनके ऊपर से प्रेस लगाकर इनको सेट कर लेंगे। ये देखिए आ, ये हमारे प्रेस लगाने के बाद अच्छे से सेट हो गए हैं। अब जो इसके नीचे वाले पोर्शन में डिज़ाइन बनाना है यहाँ पर, तो उसके लिए आपको एक फैब्रिक चाहिए होगा, सेम ही जो आपने यूज़ किया है प्लाजो के लिए। तो ये फैब्रिक हमने देखिए डबल लिया हुआ है। जो सीधी वाली साइड है वो दोनों में ही अंदर की तरफ रखनी है और उल्टी वाली साइड है बाहर की तरफ। यहाँ इसकी चौड़ाई है सेवन एंड हाफ इंच। इसके साथ ही हम यूज़ करेंगे कैनवास पेपर का। इस कैनवास पेपर में जो लंबाई है वो है फोर इंच और इसकी चौड़ाई है जो आपकी मोहरी है उससे एक इंच ज़्यादा। इसकी कटिंग करेंगे तो इसके देखिए कॉर्नर से यहाँ से हम मार्क करेंगे वन पॉइंट सेवन फाइव इंचेस पर, यहाँ मार्क कर लेंगे और इसी मार्क से होता हुआ आपको यहाँ पर एक कर्व ड्रॉ कर लेना है। इस तरह से हम इसमें कर्व बना देंगे। जहाँ से हमने मार्क किया है वहीं से कट कर देंगे। शेप बिल्कुल अच्छे से डाल देंगे फिनिशिंग के साथ। अब देखिए जो हमने फैब्रिक लिया था शुरू में डबल, उसके ऊपर आप इन दोनों को इस तरह से रख के अच्छे से इस पर प्रेस कर देंगे। तो ये इसके साथ देखिए कितने अच्छे से पेस्ट हो गए हैं प्रेस करने के बाद। अब यहाँ से यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है, यहाँ से यहाँ तक आपको सिलाई लगानी है। ये वाली जो सिलाई हम लगाएंगे वो या तो आप कैनवास पेपर पर ही लगाएं या फिर आप सिर्फ फैब्रिक पर लगाएं। ऐसा ना करें कि कभी आप कैनवास पर आपकी सिलाई जा रही है तो कभी आपकी फैब्रिक पर, तो उससे आपकी जो फिनिशिंग नहीं आएगी, अच्छे से बाहर निकल कर नहीं आएगा। तो ये टिप्स आप ज़रूर याद रखिएगा। जी दूसरी वाले पर भी हम सेम जो है स्टिचिंग लगा लेते हैं। अब इनको हमें कट करना होगा, तो उसके लिए देखिए हाफ इंच का मार्जिन छोड़ दीजिए और चारों ही तरफ से इसको हाफ हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए हम इन दोनों को ही कट कर लेते हैं। उसके बाद इसको हम बाहर की तरफ निकाल कर यूज़ करेंगे। यहाँ से भी इसको आधा इंच भी कट कर लीजिए। सेम जो दूसरे वाला है इसको भी कट कर लेते हैं। कट हो गया है। अब देखिए यहाँ वाले पोर्शन में लगाने होंगे आपको छोटे-छोटे कट, क्योंकि ये था कर्व में और जो निकल कर आएगा तो इससे ये फिनिशिंग के साथ ये वाला पोर्शन निकल कर आ जाएगा, तो इसमें कट ज़रूर लगाइएगा। अब इनको आपको निकालना है बाहर की तरफ। तो देखिए इस तरह से यहाँ से ये ओपन है तो यहाँ से इसको इस तरह से बाहर निकाल लीजिए, दूसरे वाले को भी, और प्रेस की मदद से बिल्कुल अच्छे से इनको सेट कर दीजिए। बहुत ही फिनिशिंग के साथ ही आपके रेडी होंगे जब आप इसमें प्रेस लगाएंगे।
ये देखिए, प्रेस करने के बाद कितनी बेहतरीन तरीके से ये कितने अच्छे से बिल्कुल सेट हो गए हैं। अब इनको अब हम यूज़ करेंगे। तो यूज़ करने के लिए आपको देखिए इनको या तो इनको ओवरलैप कर सकते हैं या फिर इस तरह से भी आप रख सकते हो। ये यहीं पर फिक्स रहे, इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक छोटी सी स्टिच लगा लेंगे ताकि हमें इसको लगाने में कोई प्रॉब्लम ना आए। आप चाहें तो इनको ओवरलैप करके भी लगा सकते हो, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। यहाँ लगा दिया है, इसका कट कर लेते हैं और अपने मेन फैब्रिक पर लगाते हैं। अब देखिए ये वाला बिल्कुल सेंटर है इसका, तो जो प्लाजो का सेंटर है वहीं पर इसको लगा देंगे और यहाँ से आधा इंच का मार्जिन लगाते हुए सिलाई लगा देंगे। दोनों ही फैब्रिक को बिल्कुल साथ साथ रखना है। इसको देखिए अब ये कहीं भी हिलेगा डुलेगा नहीं, बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगा। जो भी साइड में एक्स्ट्रा है इसको हम कट कर देंगे। अब देखिए इसको इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। देखिए कितना अच्छे तरीके से ये बनकर रेडी हुआ है। अब जो ये वाला पोर्शन है यहाँ पर एक सिलाई लगा दीजिए। साइड में एक्स्ट्रा है तो इसको कट कर लेंगे। ये देखिए कितना बेहतरीन रेडी हो गया है। अब देखिए जो बीच वाला पोर्शन है इसमें आपको ऐसे भी छोड़ सकते हो या फिर मैं इस तरह की बीड्स लगाने वाली हूँ। तो आपके पास ये बीड्स नहीं है तो आप इसको सिंपल ऐसे भी रख सकते हो। तो सबसे पहले देखिए हम बीड्स यहाँ से लगाना शुरू करेंगे, उल्टी साइड से ही लगाने हैं। यहाँ पर सिर्फ एक ही के लिए मोती के लिए जगह है तो हम सिर्फ एक ही लगाएंगे यहाँ पर, बट इसको दो से तीन बार क्रॉस करते हुए इस तरह से जब तक ये बिल्कुल टाइट ना हो जाए इसको हम फिक्स कर देंगे। फिक्स हो गया है यहाँ पर। यहाँ पर एक नोट लगा लीजिए और धागे को कट कर दीजिए। अब देखिए सीधी साइड से कितना अच्छा लग रहा है, ये बिल्कुल अच्छे सेट हो गया है। तो इसी तरह से आपको इनको लगाना है। अब यहाँ पर लगाएंगे हम, यहाँ पर गैप थोड़ा सा ज़्यादा है इसलिए हम यहाँ एक ही जगह पर दो मनकों को ले लेते हैं। इनको भी बिल्कुल सेम वे में इसी तरह से आपको दो से तीन बार क्रॉस करते हुए अच्छे से फिक्स कर देना है। यहीं पर नोट लगाकर धागे को कट कर देंगे। अब और नीचे जाएंगे तो वहाँ पर गैप और ज़्यादा है, तो इसीलिए हमें यहाँ पर लगाने होंगे लगभग तीन मन के। बिल्कुल सेम प्रोसेस है।
तो यहाँ हमने सभी बीड्स को अच्छे से सेट कर लिया है। आप चाहें तो नीचे और भी यहाँ पर भी लगा सकते हैं, ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है ये डिज़ाइन यहाँ पर, बिल्कुल सिंपल है, सोबर है और लेटेस्ट भी है। तो आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यहाँ से सिलाई लगाकर हम इसको पूरा कर सकते हैं। तो फाइनली हमारा वीडियो बनकर रेडी हो गया है, डिज़ाइन बनकर रेडी हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। आपको पसंद आया है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। इसके साथ ही चैनल पर नहीं जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में एक और बेहतरीन कंटेंट के साथ। तब तक आप अपना रखिएगा ध्यान और हमारे साथ ऐसे ही बने रहिएगा। Bye bye.